आप देख रहे हैं आज तक और इस वक्त की बड़ी खबर आपको देदे राजधानी दिल्ली में कोरूना के कुलकेश जिस तरह से बढ़ते वे चले जा रहे हैं 36,000 के पार आंकड़ा जा पहुचा है 24 घंटे में 2000 से जाद नए मामले सामने आ रहे हैं कल कोरोना पर अमच्छा देश के ग्रिह मंत्री एहम बैठक करने वाले हैं और इस बैठक में दिल्ली के मुख्य मंत्री अरवंद केजरिवाल LG की भी मौजूदगी होगी उसके अलावा डॉक्टर हर्श्वर्धन देश के स्वास्ट मंत्री और साथ ही एम्स के गुलेरिया भी मौजूद रहेंगे लगातार राज़ानी दिल्ली के आंकड़े बढ़ते वे चले जा रहे हैं अब दिल्ली में कोरोना के बढ़ते मामले के मद्दे नजर ग्रेह मंत्री की ये एहन बैठक होनी जा रही है और उमीद कर सकते हैं कि कम से कम इस बैठक के जरिये कुछ ठोस ऐसा निकल कराए जो दिल्ली वालों के जो देश के हित में हो और दोनों ही पार्टियां आपस में मिल जुलकर काम करती भी दिल्ली के हित में दिखाए दे क्योंकि राज़ानी दिल्ली के आंक्रे यकिनन इस वक्त परिशानी का सबब बने हुए हैं क्योंकि राज़ानी दिल्ली एक ऐसी जगह है जो देश की राज़ानी और यहां पर स्वास्त वेवस्था अच्छी है उसके बावजूद अगर चर्मराती हुए तस्वीर निकल कर सामने आए कोरोना की मामले में तो ये परिशानी का सबब है जीतेंद्र बहादूर सिंग हमारे संबाद दाता जुट चुके हैं जादर जानकारी के साथ जीतेंद्र ये बड़ी बैठक कल सुबाग 11 बजे होगी बिल्कुल चित्रा एक महात्पूर बैठक है क्योंकि दिल्ली में पिछले 24 घंटे में जिस तरीके से 2000 से ज्यादा कोरोना संकमर के केस आए है इसमें सबसे बड़ी चीज ये है कि दिल्ली में लगातार ऐसे केसे बढ़ रहे हैं और इस बात को देखते हुए केंडरी ग्रीमंत्री अमिशाह ने एक बड़ी बैठक बुलाई है जिसमें दिल्ली के मुक्यमंत्री तो शामिल ही होगे साथी LG अनिल बैजल भी होगे इसके अलावा स्वास्च मंत्री अर्शवर्धन भी इस बैठक में रहेंगे इसका सबसे महतपूर एजंडा ये है कि दिली में कोरोना संखमण इतनी तेजी से फैल रहा है इसको किस तरीके से कम किया जाए जो कर वसी दे बढ़ता चला जा रहा है उसको कैसे जी तेंद्र बहादूर हमारे संबाद्दाता ये महतवपूर्ण जानकारी देती हुए कल सु स्क्राइब करना ना भूले